अपनी रुमाल से करें वशीकरण। नमस्कार मित्रों, स्वागत है siddhTotke चैनल पर आप सभी का एक बार फिर से। कोई एक रुमाल अपना ले लीजिएगा और इसे एक दिन पूरा इस्तेमाल करिए। एक दिन इस्तेमाल करने के बाद इसे धुलना नहीं है। पुराना रुमाल भी ले सकते हैं जो आप रेगुलर यूज़ करते आ रहे हैं, उसी रुमाल से भी ये वाला प्रयोग किया जा सकता है। इसके पहले हम आपको एक उपाय बताए थे जिसमें कि रुमाल आपका नया ही होना चाहिए था, लेकिन ये वाले उपाय में आप रुमाल पुराना इस्तेमाल कर सकते हैं। एक रुमाल ले लीजिए अपना कोई भी पुराना, और उस पर, उसी गंदे रुमाल पर ही, यूज किए हुए रुमाल पर ही, जो कि धोएंगे नहीं आप, यूज करने के बाद ही उस पर ही उपाय करना है। तो उस रुमाल के ऊपर थोड़ा सा हल्दी छिड़क लीजिए और थोड़ा सा लाल चंदन छिड़क लीजिए। इसके बाद किसी भी पेन से, कोई भी कलर का पेन हो, ब्लैक छोड़ दीजिएगा, बाकी और कोई भी कलर का है, रेड है, ब्लू है, या अभी तो बहुत सारे कलर के होते ही हैं। चाहे आप पेन से लिखें, स्केच पेन से लिखें, मार्कर से लिखें, कोई भी चीज़ प्रयोग कर सकते हैं नाम लिखने के लिए। उस व्यक्ति का नाम लिखना है रुमाल पर, ठीक है, नाम लिखें और उसके चारों तरफ एक घेरा बना दें वशम लिख करके, वशम, नाम वशम, और एक घेरा, घेरा मतलब एक ऐसा वृत्त बना दीजिए। उसी वृत्त में, उसी गोलाई के अंदर में वो नाम को बंद कर लीजिए। बस ये करने के बाद इस रुमाल को मोड़ करके अपनी ही बेड में, अपने ही बिस्तर के नीचे कहीं पर छुपा दें। कहीं पर छुपा सकते हैं, सिरहाने, पैर की तरफ, बीच में, कहीं भी। का मतलब ये क्यों ऐसा, ऐसा इसलिए क्योंकि जब आप कहीं भी छुपाएंगे तो वो स्वतंत्र हैं कि आप ऐसी जगह ढूंढ के छुपा सकते हैं कि किसी और को ना मिले, आपको ही मिले। अब मेरे कहने के हिसाब से अगर आपने सिरहाने रखा तो हो सकता कोई देख ले, क्योंकि अब ये रखना है तो परमानेंट वहीं पड़े रहना चाहिए। और उस बिस्तर पर शयन भी आप ही करें, सोएं भी आप ही, और किसी व्यक्ति को उस पर अलाउ ना करें चढ़ना, बैठना, सोना। अगर ऐसा है आपका बिस्तर की कोई भी चढ़ सकता, कोई भी बैठ सकता है, तो आप इसको कुछ ऐसा रखिए अपने बिस्तर में कि बिस्तर हटाया जा सकता हो, या कम से कम वो पार्ट जैसे तकिया के नीचे डाल लीजिए तो तकिया आप हटा सकते हैं, वो तकिया दूसरे को इस्तेमाल करने के लिए नहीं देंगे, तब तो ये काम करेगा। 27 दिन लगातार ये आपकी तकिया में या आपके बिस्तर में रहना चाहिए। 27 दिन के बाद इसे बीच से फाड़ के, रुमाल को बीच से फाड़ के, चाहे कैंची से काटें, ब्लेड से काटें, कैसे भी, बीच से फाड़ के, जहाँ बीच में उसका नाम भी लिखा है तो बीच से ही फाड़ेंगे, बीच से फाड़ के दो टुकड़े बनाएंगे और दोनों को अलग अलग दिशा में छोड़ कर आना है। एक को पूरब छोड़ के आए तो दूसरे को पश्चिम, एक को उत्तर छोड़ के आए तो दूसरे को दक्षिण, दोनों अपोजिट दिशा में छोड़ना है। बस इतना ही काम कर दीजिए। ये करेंगे तो वो जो भटक गया, वो जो किसी और के चक्कर में पड़ गया, वो जो आपको भूल गया, उसके दो टुकड़े हो गए और जो आपका अपना है वो आपके पास इन सत्ताईस दिनों के भीतर आपसे जुड़ जाएगा। ये करके देखिए, बहुत ही प्रभावशाली, बहुत ही अचूक उपाय है ये, आजमाया हुआ उपाय है। आप सबके लिए दे दिया कि आप सब इसे करके अपने जीवन में लाभ उठा लें। तो इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करूंगा आपको उपाय अच्छा लगा हो। होलाष्टक में अभी भी रिक्तियां हैं, अगर आप आना चाहते हैं, जुड़ना चाहते हैं, तो फीस आपको सेंड करनी है क्यूआर कोड पर और अपनी डिटेल्स हमें भेज देनी है WhatsApp पर। जो आपकी समस्या है वो बता दें, उससे संबंधित जो उपाय है वो हम आपका करवा रहे हैं। ये सिर्फ सात मार्च के पहले पहले तक सब होना चाहिए। सात मार्च को दिए गए पैसे का कुछ नहीं हो सकता, इसलिए उसके पहले पहले आप अपनी डिटेल्स और पैसा जमा करके उपाय करा लें। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, खुश रहिए।